खापरखेड़ा पुलिस थाना अंतर्गत ब्रिक्स कंपनी के पास एक ट्रक ने स्कूटी को कुचलकर स्कूटी चालक की मौके पर ही मौत हुई। स्कूटी पर सवार पीछे बैठने वाला युवक गंभीर रूप से घायल। घटना सोमवार को शाम साढ़े पाँच बजे के दरमियान हुई। मिली जानकारी अनुसार उमेश काशीनाथ राउत उम्र 21 साल बीना संगम और वैभव सिद्धार्थ गजबी उम्र 22 साल बीना संगम ऐसा गंभीर जख्मी का नाम बताया जा रहा है। सदर दुर्घटना में दोनों मित्र थे। सूरत देवी में कुछ खास काम से जख्मी वैभव के चाचा की स्कूटी से दोनों गए थे। घर वापस लौटते समय विपरीत दिशा से तेज रफ्तार में आने वाले दस चक्का ट्रक ने स्कूटी को कुचल डाला। घटना उपरांत स्कूटी ट्रक में जाकर फंस गई, जहां स्कूटी चालक की घटनास्थल पर ही मौत हुई और पीछे बैठने वाले गंभीर रूप से घायल हुआ। दुर्घटना में सवार दोनों अविवाहित थे। घटना के बाद ट्रक चालक ट्रक छोड़कर घटनास्थल से फरार हो गया। वाकिफ यह है कि वारेगांव सुरादेवी कोराड़ी रोड से ट्रैफिक का आवागमन बढ़ गया है, जिससे मार्ग से जाने वाले लोगों ने मृतक के परिजनों को घटना की जानकारी दी। घटनास्थल पर दोनों के परिजनों के बाद कुछ देर में खापरखेड़ा पुलिस ने घटना का पंचनामा कर शव को पोस्टमार्टम के लिए nagpur में भेजा गया। दुर्घटना में एक्टिवा चकनाचूर हो गई। ट्रक के नीचे फंसी हुई एक्टिवा को घटना के दो घंटे बाद निकाला गया, जहां दुर्घटना देखने लोगों ने घटनास्थल पर भीड़ की। कुछ देर के लिए यातायात में काफी तकलीफें हुई। स्कूटी निकालने के बाद दोनों गाड़ियां पुलिस थाने में लाती गई। इस मार्ग पर एक महीने की कालावधि में दूसरी दुर्घटना बताई जा रही। कामठी कंटोनमेंट मार्ग बंद होने से इस मार्ग से यातायात बढ़ गई, जहां दिन ब दिन दुर्घटना बढ़ने लगी। सदर घटना की खापरखेड़ा पुलिस ने नोंद कर वाहन चालक विरुद्ध अपराध दर्ज किया गया। BCN news के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजबे की रिपोर्ट।